अगर मैं आपको सामने तस्वीर दिखाऊं, इसमें मैं himachal pradesh विधानसभा के अंदर ही मौजूद हूं और अभी जो खबर आ रही है कि पांच जो विधायक हैं बीजेपी के उनको सस्पेंड कर दिया गया है। और जैसा कि सुबह जो बात सामने भी आ रही थी, खुद जयराम ठाकुर नेता प्रतिपक्ष उन्होंने एक से आशंका भी जताई थी और जाहिर तौर पर अभी थोड़ी देर पहले जो विक्रमादित्य है उन्होंने भी इस्तीफा दे दिया अपने मंत्री पद से। उनसे जब पूछा गया कि क्या वो बीजेपी ज्वाइन करेंगे तो उन्होंने उसके बारे में फिलहाल अभी तो कुछ नहीं कहा है। उन्होंने कहा है कि मैंने सिर्फ मंत्री पद से इस्तीफा दिया है, मैंने अभी कांग्रेस पार्टी से इस्तीफा नहीं दिया है, उनका ये कहना था। लेकिन जाहिर तौर पर जिस तरह की उस समय उठापटक हिमाचल के अंदर देखने को मिल रही है, स्थिति जो है राजनीतिक तौर पर बहुत ज्यादा यहाँ पर कांग्रेस के पक्ष में तो फिलहाल नजर नहीं।
लेकिन पुनीत, ये जो आप बड़ी खबर दे रहे हैं कि पांच विधायक बीजेपी के सस्पेंड किए गए हैं, तो केवल आज के दिन के लिए सस्पेंड किए गए हैं या पूरे सेशन के लिए सस्पेंड कर दिए गए हैं?
फिलहाल आज के दिन के लिए इन पांच विधायकों को सस्पेंड जो है वो किया गया है। अभी अंदर जो है क्योंकि मीडिया की यहाँ पर एंट्री अंदर नहीं दी गई है विधानसभा के अंदर, और जो सामने आ रहा है कि अंदर शायद कुछ बीजेपी के लोग जो है वो प्रोटेस्ट भी कर रहे हैं विधानसभा के अंदर। लेकिन जाहिर तौर पर इस वक्त जो क्योंकि बीजेपी की तरफ से पहले से ये आदेश जताया जा चुका था कि इस तरह के जो हथकंडे हैं वो अपनाए जा सकते हैं, और यहाँ पर स्पीकर ने ठीक वैसे ही पांच बीजेपी के विधायकों को सस्पेंड किया है। और बहरहाल यहाँ पर लगातार जो राजनीतिक माहौल है वो काफी ज्यादा गरमाया हुआ है। जी
लेकिन ये सस्पेंशन क्यों हुआ है? क्या कोई हंगामा हो रहा था? आखिर क्या कारण रहा सस्पेंशन का?
जी जाहिर तौर पर क्योंकि यहाँ पर एक के बाद एक जो जिस तरह से विधानसभा के अंदर आज बहुत ज्यादा गहमा गहमी है और स्पीकर के आदेश के बाद काफी विधायकों को भी सदन से बाहर किया गया, ऐसी भी खबरें जो है वो सामने आ रही हैं। लेकिन जाहिर तौर पर विक्रमादित्य के इस्तीफे के बाद कांग्रेस के ऊपर और दबाव जरूर बना है, क्योंकि उनसे जब पूछा गया कि क्या और भी लोग हैं जो मंत्री पद से इस्तीफा देने के उसमें है, तो उन्होंने कहा कि हो सकता है, लेकिन अभी मेरे को ऐसी जानकारी नहीं, फिलहाल मैंने अपना इस्तीफा जो है वो सौंप दिया है। और कई और नेता जो है वो भी जाहिर तौर पर बीजेपी ये दावा कर रही है कि उनके साथ काफी नेता जो है वो उनके संपर्क में है। वहीं अगर प्रतिभा सिंह की बात करें तो वो भी लगातार जो है इस समय नेतृत्व की भूमिका इस समय उनके भी चल रही है, वो भी लगातार इस अहम भूमिका में शामिल हैं।
पुनीत पुनीत जरा एक बार इसको थोड़ा सा और कंफर्म करें, क्या बीजेपी के पांच ही विधायकों को सस्पेंड किया है या इसकी संख्या और बढ़ी है?
काफी मंत्री
क्या और विधायकों को भी सस्पेंड किया गया है?
जी अभी तक जी अभी तक जो खबर थी कि पांच विधायकों को सस्पेंड किया गया है, लेकिन और भी इसमें विधायक जो है वो शामिल हो सकते हैं, क्योंकि अभी थोड़ी देर पहले ही ये सूचना मिली है कि कुछ और विधायकों को भी सदन से बाहर किया गया है। क्या उन्हें सस्पेंड किया गया है या उन्हें सिर्फ बाहर ही किया गया है, ये हालांकि इसके बारे में अभी कंफर्मेशन नहीं है। लेकिन हाँ इतना है कि पांच विधायक जो है जरूर सस्पेंड कर दिए गए हैं और बाकी के कुछ विधायकों को सदन से बाहर जो है मार्शलों द्वारा किया गया है।
बिल्कुल पुनीत, आप बने रहिए हमारे साथ।
जी मीनाक्षी।
इस वक्त की बड़ी खबर दर्शकों को दे दें, बीजेपी के पांच विधायकों को सस्पेंड किया गया है और इसमें जो हिमाचल के पूर्व सीएम रहे हैं जयराम ठाकुर, उन्हें भी सस्पेंड किया गया है। इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें, बीजेपी के पांच विधायकों को आज के दिन के लिए सस्पेंड किया गया है। इस वक्त की बड़ी खबर, और यही जो एक आशंका है, जयराम ठाकुर जब आज का सेशन शुरू होने से पहले, आज का दिन शुरू होने से पहले जाहिर कर रहे थे, उन्होंने कहा था कि उनका सस्पेंशन हो सकता है, विधायकों का सस्पेंशन हो सकता है, स्पीकर अपने पास का गलत इस्तेमाल कर सकता है, ऐसी पूरी संभावना दिखाई दे रही है और वही होता नजर आ रहा है। इस वक्त की बड़ी खबर, सस्पेंड किए गए हैं बीजेपी के पांच विधायक और इनमें से जयराम ठाकुर नेता प्रतिपक्ष भी शामिल हैं। बड़ी खबर तो दोनों खेमे से बड़ी खबर आ रही है। एक तरफ बीजेपी के साथ संपर्क में प्रतिभा सिंह हैं और कांग्रेस के बारह और विधायक बीजेपी के संपर्क में हैं जो सरकार को अल्पमत में लाने की कोशिश में हैं, लेकिन चौदह का आंकड़ा कम से कम चाहिए कि उनके ऊपर दल बदल कानून लागू ना हो। इधर जब विधानसभा के सत्र की कार्रवाई शुरू हुई तो आज जैसा कि आशंका बीजेपी के नेता द्वारा जताई गई थी कि सस्पेंशन हो सकता है, आज पांच विधायकों को सस्पेंड किया गया जिनमें से जयराम ठाकुर का नाम भी शामिल है। बड़ी खबर ये आ रही है, विक्रमादित्य सिंह ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान ये कह दिया कि इस सरकार में और खास तौर पर जिस तरीके से मुख्यमंत्री की कार्यशैली है उससे न सिर्फ उनके अंदर बल्कि पार्टी के कुछ और विधायकों के अंदर भारी नाराजगी है, उनकी अनदेखी हो रही है। कामकाज के तरीके को लेकर उन्होंने सवाल उठाया और कहा कि ऐसे में मंत्रिमंडल में रहने का कोई औचित्य नहीं खड़ा होता और उन्होंने मंत्री पद से शपथ, मंत्री पद से इस्तीफा दे दिया है। और बड़ी खबर यह आ रही है कि प्रतिभा सिंह, ये संभावना बन रही है कि वो बीजेपी में शामिल हो सकती है। और जब विक्रमादित्य सिंह को भी इस बारे में पूछा गया कि क्या वो बीजेपी ज्वाइन कर सकते हैं, लीजिए एक और बड़ी खबर, बीजेपी के चौदह विधायक सस्पेंड कर दिए गए हैं। आज के लिए ये सस्पेंशन हुआ है। इस वक्त की बड़ी खबर, बीजेपी के चौदह विधायकों को सस्पेंड कर दिया गया है। पुनीत परिंचा हमारे साथ जुड़े हुए हैं। पुनीत, अब ये संख्या चौदह की हो गई है सस्पेंशन की।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। आज जो है अभी चौदह विधायक जो हैं, जयराम समेत चौदह विधायकों को सस्पेंड कर दिया गया और लगातार जो गहमा गहमी है विधानसभा के अंदर बनी हुई है, क्योंकि आज यहाँ पर कांग्रेस के लिए अपना सबसे बड़ी बात है कि करो या मरो की स्थिति बनी हुई है। कांग्रेस लगातार दबाव में है, खास करके मुख्यमंत्री sukhwinder singh sukhu, जिनको लेकर ये सारा जो स्थिति को भांप नहीं पाए। कल तक जो विधायक उनके साथ डिनर भी कर रहे थे, सुबह उन्होंने ब्रेकफास्ट भी किया, लेकिन वोट उन्होंने क्रॉस कर दिया, स्थिति को वो संभाल नहीं पाए और उनके ही विधायक उनके ही खिलाफ लामबंद हो गए हैं। और इसके बाद अब जो है यहाँ पर स्पीकर के द्वारा चौदह विधायकों को सस्पेंड कर दिया गया है। आज बजट जो है उसको पास करना है और ऐसे में जो आशंका थी वो सुबह ही जयराम ठाकुर जो है उन्होंने ये व्यक्त कर दी थी कि आज स्पीकर ऐसा कर सकते हैं और जाहिर तौर पर वो उनकी जो शंका थी वो सच साबित होती दिखाई दे रही है। दूसरी तरफ प्रतिभा सिंह की बात करें तो उनको लेकर भी खबर आ रही है कि वो बीजेपी ज्वाइन कर सकती हैं और उससे पहले उनके बेटे विक्रमादित्य ने इस्तीफा जो है वो दे ही दिया है। हालांकि वो जरूर कह रहे हैं कि मैंने इस्तीफा जो है वो मंत्री पद से दिया है, कांग्रेस पार्टी से नहीं दिया है। लेकिन वो इसको लेकर पूरी तरह से कुछ खुलकर बोलने को भी तैयार वो है वो नहीं दिखे हैं। भावुक जरूर हो गए आज वो कि उनको उन्होंने कहा कि मेरे पिता की जो एक स्टैचू लगना चाहिए था वो नहीं लगने दिया, उसकी निरादर किया गया। वो भावुक जरूर हुए, लेकिन खुलकर वो कुछ भी अभी पत्ते खोलने को तैयार यहाँ पर नहीं दिख रहे हैं। जी
हाँ, इस वक्त की बड़ी खबर, मार्शल ने बीजेपी के इन विधायकों को बाहर का रास्ता दिखाया है। बीजेपी के 14 विधायकों को चूँकि आज सस्पेंड किया गया, इसमें नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर का भी नाम शामिल है। मार्शल ने बीजेपी के इन विधायकों को विधानसभा से बाहर निकाल दिया है। इस वक्त की बड़ी खबर आपको दे दें, और ऐसी आशंका जयराम ठाकुर ने सत्र शुरू होने से पहले जताई थी। उन्होंने कहा था कि स्पीकर अपने पावर का इस्तेमाल करेंगे, हमारे विधायकों को सस्पेंड किया जा सकता है। और देखिए कुछ ऐसी ही खबर ठीक ग्यारह बजे जब विधानसभा की कार्रवाई शुरू हुई, इस वक्त ग्यारह बज के बाईस मिनट का वक्त हो रहा है। कार्रवाई शुरू होने के चंद मिनटों के अंदर ही बीजेपी के चौदह विधायकों का सस्पेंशन हो गया है। इस इस कदम के पीछे पुनीत और इस आशंका के पीछे पूरी क्या राजनीति देखी जा रही है? क्योंकि जयराम ठाकुर यही कह रहे थे कि ये सरकार अल्पमत में है, इस सरकार के पास अपनी ताकत नहीं है और इसलिए अब इस तरीके के हथकंडे इस्तेमाल किए जाएँगे, हमारे विधायकों को सस्पेंड किया जाएगा।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि बीजेपी जो है वो डिवीजन ऑफ वोट की मांग यहाँ पर कर रही थी। उनका ये कहना था कि यहाँ पर डिवीजन ऑफ वोट होना चाहिए क्योंकि वो अल्पमत में है सरकार और यहाँ पर ध्वनि मत से जो है उसका प्रयोग नहीं होना चाहिए। और अब क्योंकि जिस तरह से ये सब तमाम हथकंडे अपनाए जा रहे हैं तो उसका सीधा सीधा यही संकेत है कि सरकार बचाने की कोशिश यहाँ पर कांग्रेस के द्वारा की जा रही है, लेकिन वो कितने दिन बचेगी, कितने समय तक बचेगी, ये देखने वाली बात होगी। और जिस तरह से खबर ये भी आ रही है कि दूसरे जो विधायक जहाँ पर, क्योंकि जो शिव कुमार है वो यहाँ पर पहुंचे हुए हैं, जो डिप्टी सीएम है कर्नाटक के, उसके अलावा भूपेंद्र सिंह हुड्डा पूर्व मुख्यमंत्री वो भी यहाँ पर पहुंचे हुए हैं और वो लगातार विधायकों से संपर्क कर रहे हैं, उनके साथ बैठक की जा रही है, उनके साथ मीटिंग की जा रही है। और जो खास करके छह नाराज विधायक थे उनको जो है मनाने की कोशिश जो है इस वक्त की जा रही है। और सूत्र ये बता रहे हैं कि उनमें से काफी जो विधायक हैं वो इस बात को लेकर राजी हो गए हैं कि अगर मुख्यमंत्री जो है सुखविंदर सुक्खू उनको उनकी जगह किसी और को लगाया जाता है तो शायद वो उनके वापस कांग्रेस में आ सकते हैं। लेकिन अभी तक जिस तरह की बात सामने आ रही है कि प्रतिभा सिंह भी जो है वो इस वक्त काफी ज्यादा सक्रिय हो चुकी हैं। इस तमाम उठापटक के बीच में उनके बेटे विक्रमादित्य ने इस्तीफा दे दिया है और वो भी लगातार बीजेपी के संपर्क में बनी हुई है। क्या वो बीजेपी में जाएंगी? क्या ऐसी आशंका जो है वो जताई जा रही है कि हो सकता है कि प्रतिभा सिंह बीजेपी में जा सकती हैं, लेकिन क्या कब तक वो उनके साथ कितने विधायक है, कितने मंत्री उनके साथ हैं, इसको लेकर अभी सारा जो है बातचीत जो है वो चल रही है। जी
इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें, बीजेपी के 14 विधायक सस्पेंड कर दिए गए हैं। मार्शल ने उन्हें विधानसभा से बाहर निकाल दिया है। आज कार्रवाई शुरू होने के साथ साथ हंगामा भी हुआ और इसी बीच ये सस्पेंशन की कार्रवाई हुई है। जयराम ठाकुर इस वक्त आपको इस तस्वीर में दिखाई दे रहे हैं। बीजेपी के 14 विधायक विधानसभा से सस्पेंड किए गए हैं। और पुनीत, क्या विधानसभा की कार्रवाई अभी भी जारी है या फिलहाल इसकी इसे रोक दिया गया है?
देखिए, फिलहाल विधानसभा की कार्रवाई तो अंदर जारी है। मैं आपको सामने ये तस्वीर दिखाऊं, ये himachal pradesh विधानसभा का मेन कक्ष है। यही दरवाजा जो है अंदर विधानसभा की तरफ जाता है, यहीं पे अंदर कार्रवाई जो है वो चल रही है। हालांकि अंदर मीडिया को जाने की अनुमति यहाँ पर नहीं दी गई है। तमाम मीडिया जो है वो बाहर ही खड़ा हुआ है और यहाँ पर लगातार जो है यहाँ पे अंदर से जिस तरह की खबरें सामने आ रही हैं कि एक के बाद एक, पहले पांच विधायकों को सस्पेंड किया गया, उसके बाद, उसके बाद सात आठ विधायकों को और सस्पेंड किया गया, तो अभी तक टोटल चौदह विधायक जो हैं वो बीजेपी के सस्पेंड किए जा चुके हैं। और इसकी आशंका भी जो है मुख्य जो पूर्व मुख्यमंत्री हैं जयराम ठाकुर नेता प्रदेश, वो पहले ही सुबह व्यक्त कर चुके थे कि इस तरह के हथकंडे अपनाकर जो है आज, क्योंकि बजट पास करना है तो बजट पास करना एक चुनौती होगी कांग्रेस के लिए, क्योंकि अगर बजट पास नहीं कर पाती है तो उसका सीधा सीधा यही मैसेज जाएगा कि सरकार अल्पमत में है और सरकार खुद ब खुद संकट में आ जाएगी। लेकिन इसी को ध्यान में रखते हुए बीजेपी के चौदह जो एमएलए हैं उनको फिलहाल सस्पेंड जो है वो कर दिया गया है। जी मीनाक्षी।
हाँ, तो इस वक्त की बड़ी खबर एक बार फिर हम दर्शकों को बताते हैं। ऐसी परिस्थिति में अगर सरकार फाइनेंशियल बिल पास करवा भी लेती है, लेकिन इसके बावजूद मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी सरकार की क्या कहती है, जब पार्टी के ही एक विधायक और कैबिनेट मिनिस्टर अपने पद से इस्तीफा ये कहते हुए दे दें कि कामकाज का जो तरीका है मुख्यमंत्री का वो ठीक नहीं है, प्रणाली ठीक नहीं है, हाई कमांड तक वो अपनी बात पहुंचा चुके हैं, क्या ऐसी परिस्थिति में कांग्रेस सरकार बच पाएगी या नहीं, ये देखने वाली बात होगी। विजयलक्ष्मी भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। विजयलक्ष्मी, बीजेपी के चौदह विधायक विधानसभा से सस्पेंड भले ही कर दिए गए हों, लेकिन इसके बाद कांग्रेस का संकट खत्म हो जाए ऐसी परिस्थिति तो नजर नहीं आ रही।
देखिए मीनाक्षी, अब कांग्रेस पार्टी जो भरोसा कर रही है वो भरोसा कर रही है कि टू थर्ड नंबर्स चाहिए किसी भी विधायक को एंटी डिफेक्शन लॉ से बचने के लिए। और कांग्रेस पार्टी ये उम्मीद जता रही है, अगर इस मौजूदा स्थिति में देखें तो 28 विधायक आपको चाहिए जो दूसरी पार्टी में जाएं और उनके ऊपर एंटी डिफेक्शन लॉ न लगे। कांग्रेस के तमाम नेता जिनसे हमारी बात हो रही है वो कह रहे हैं कि उन्हें नहीं लगता कि इतना बड़ा जो संख्या बल है वो जाएगा, या क्योंकि अभी टेन्योर जो है बहुत लंबा है, अभी चार प्लस इयर्स का टेन्योर है, तो कांग्रेस पार्टी तो जो बैंक कर रही है वो इसी चीज पर भरोसा जता रही है कि एमएलएस की संख्या जो है वो 28 एमएलएस बीजेपी चला चले जाएं, इतना बड़ा संख्या नहीं है रोष वाले एमएलएस का। और कांग्रेस पार्टी को लगता है कि नेतृत्व परिवर्तन करके वो तमाम एमएलएस को जो है मना लेगी या वापस कांग्रेस पार्टी में जो है उन तमाम एमएलएस को ले जाया वापस लेकर आ जाएगी। अब कांग्रेस पार्टी इसी दिशा में मंथन भी कर रही है कि कैसे नेतृत्व परिवर्तन किया जाए और इन तमाम एमएलएस के जो भी मसले हैं उनको हल किया जाए। लेकिन इसमें भी कोई दो राय नहीं है मीनाक्षी के एक बड़ा ग्रुप जो है दर्जन भर के करीब एमएलएस जो हैं वो बीजेपी के टच में है, लेकिन कांग्रेस पार्टी का कहना है कि अभी ये अट्ठाईस का आंकड़ा नहीं है और ये अट्ठाईस का आंकड़ा हो भी नहीं पाएगा। तो इसी भरोसे पे कांग्रेस के तमाम नेता बैठे हुए हैं।
बिल्कुल।
लेकिन कांग्रेस पार्टी को तो उम्मीद थी कि छह की क्रॉस वोटिंग भी नहीं होगी, वो हो गई।
हम्म।
तो अब ऐसे में देखना होगा कि किस तरह सिचुएशन जो है आगे।
ये यही परेशानी है कि उम्मीदों पे निर्भर रह गई ये पार्टी, बजाय इसके कि वो मैनेजमेंट संभाल लेती तो शायद ये नौबत भी नहीं आती। और आज भी जो क्राइसिस की सिचुएशन है उसमें बीजेपी कैसे इसे इनकैश कर रही है, हर्ष महाजन क्या कह रहे हैं वो हम जरा दर्शकों को सुनाते हैं।
देखो, विक्रमादित्य जी ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा है वो बिल्कुल ठीक कहा है और मैं इससे सहमत हूँ। और एक वो आ, ऐसे बाप के बेटे हैं जो हमारे भी राजनीतिक गुरु थे और जिस तरह से उनको जलीलित करे जा रहा था इसमें मिनिस्ट्री में और जिस तरह से अनदेखी की जा रही थी, उन्होंने बिल्कुल ठीक किया, रिजाइन करके उन्होंने अपनी नैतिकता दिखाई है। और एक वो टॉल लीडर हैं हिमाचल के, यंग लीडर हैं, नौजवानों के लीडर हैं और उन्होंने अब उन्होंने तो ठीक किया पर अब और भी रिजाइन हो गए।
और ही मंत्री रिजाइन करेंगे और भी टच में।
हाँ बिल्कुल,
सरकार कितने दिन के मेहमान मानते हैं आप?
अब तो कुछ दिन लगेंगे और दिनों की बात है, घंटों की भी हो सकती है। तो बात है।
Sir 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 sir.
जितने भी मंत्री विधायक की बात नाराजगी की यहाँ पर चल रही थी, क्या सिर्फ एक जो सिंगल पर्सन उनसे नाराजगी की और भी यहाँ पर कोई वजह आप देखते हैं, क्या लगता है आपको?
नहीं, सरकार ऐसी बन गई थी जिन्होंने और ऑपोजिशन को अटैक पे अटैक को लेने के बजाय अपने विधायकों को अटैक पे किया।
तो आपने हर्ष महाजन को सुना, उन्होंने कहा कि ये सरकार तो बस कुछ ही दिनों की मेहमान है और उन्होंने कहा वाकई में विक्रमादित्य सिंह को जलील किया जा रहा था इस सरकार में, इस सरकार में सुनवाई नहीं हो रही थी और अभी तो एक का इस्तीफा है कैबिनेट मिनिस्ट्री से, अभी और इस्तीफे होंगे। आप सुनिए विक्रमादित्य सिंह ने क्या कहा था।
विनम्रतापूर्वक तरीके से मैं ये कहना चाहता हूँ कि मैं अपने पद से जो है वो अपना इस्तीफा मुख्यमंत्री जी को और राज्यपाल जी को जैसे भी जो भी प्रोसेस है उस तरीके से सौंप रहा हूँ और आने वाले समय में जो परिस्थिति होगी उसके हिसाब से जो है वो कार्यवाही आने वाले समय की उसको किया जाएगा। और मैं फिर से प्रदेश की जनता का दिल की गहराइयों से धन्यवाद करना चाहता हूँ कि उन्होंने मुझे ये मौका दिया कि इतने समय तक आपने जो प्यार, जो आशीर्वाद मुझे दिया, जो प्रेरणा मुझे समय समय के ऊपर दी, बहुत से जीवन में कठोर निर्णय लेने भी पड़ते हैं, बहुत से मुश्किल समय भी आते, मगर प्रदेश की जनता ने हमेशा हमारा मार्गदर्शन किया है, हमेशा हमारा समर्थन किया है, हमेशा मुझे अपना प्यार और आशीर्वाद दिया है।
मुझे दुख के साथ ये बात कहनी पड़ रही है कि there was from some quarters attempts to humiliate me in my functioning, in my capacity as cabinet minister. जिस तरीके से जो मैसेजेस डिपार्टमेंट के अंदर भेजे जाते हैं, जिस तरीके से एक मैसेज ये दिया जाता है कि हमको अंडरमाइन करने की कोशिश की गई। मैंने पहले ही कहा है, the government that was formed, it was a collective effort of everybody. I respect the leadership, I respect the honourable chief minister, but there has to be due respect, there has to be coordination amongst the council of ministers. जो इंस्टेंस कुछ दिन पहले हुआ, जहां पर एक आपने अभी उसको देखा होगा हाउस के अंदर जो कुछ पट्टिकाओं के ऊपर एक ये चीज हुई है, जिसमें deliberate message show cause notices भेजे गए हैं।
और इसी बीच एक और बड़ी खबर आ रही है, हमारे सहयोगी विजय लक्ष्मी के पास ये खबर है। विजय लक्ष्मी बताएं।
देखिए, जो 15 के करीब विधायक जो है वो सस्पेंड किए गए हैं मीनाक्षी। वहां पर स्पीकर के द्वारा जो लिस्ट आई है उसमें 15 टोटल नंबर्स हैं विधानसभा का, क्योंकि आज जैसे ही सेशन हुआ उसमें कहा गया कि हंगामा वहां पर हुआ जिससे सदन व विधानसभा की गरिमा को ठेस पहुंची है और सदन को इन हालात में चलाना संभव नहीं है, इसलिए प्रस्ताव करता हूं कि निम्न सदस्यों को विधानसभा सदन से निष्कासित किया जाए ताकि इस माननीय सदन की कार्रवाई को निष्पक्ष रूप से चलाया जा सके। इसमें जयराम ठाकुर हैं, विपिन सिंह परमार हैं, रणधीर शर्मा हैं, लोकेंद्र कुमार हैं, विनोद विनोद कुमार हैं, हंसराज हैं, जनक राज, बलवीर वर्मा, त्रिलोक जमवाल, सुरेंद्र शोरी, दीपराज, पूर्णचंद, इंद्र सिंह गांधी, दलीप ठाकुर और रणवीर सिंह। कुल पंद्रह विधायक हैं जिनको सदन से निष्कासित किया गया है। हिमाचल प्रदेश के विधानसभा से निष्कासित इन तमाम पंद्रह विधायकों को किया गया है स्पीकर के द्वारा और कहा गया है कि सदन की गरिमामयी कार्रवाई चलती रहे, इसलिए इनका निष्कासन जो है वो जो है वो जरूरी है, क्योंकि सदन की गरिमा को ठेस पहुंची है इनके कंडक्ट से। ये उन्होंने अपना जो लेटर रिलीज किया गया है जिसमें ये तमाम नाम हैं उसमें यही हवाला दिया गया है। पंद्रह जो विधायक हैं उनको निष्कासित किया है स्पीकर ने विधानसभा के himachal pradesh की। फिलहाल यही जानकारी आ रही है।
इस वक्त की बड़ी खबर एक बार फिर बता दें, हमारे सहयोगी विजय लक्ष्मी ये अपडेट कर रही हैं। मार्शल्स ने जिन विधायकों को सदन से बाहर निकाला और जिनका आज के लिए निष्कासन हुआ है वो लिस्ट इस वक्त आपके सामने है। आ, इसमें नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर का नाम है, विपिन सिंह परमार हैं, रणधीर शर्मा हैं, लोकेंद्र कुमार, विनोद कुमार, हंसराज, जनकराज, बलवीर वर्मा, त्रिलोक जामवाल, सुरेंद्र शौरी, दीपराज, पूर्ण चंद्र और साथ ही इंद्र सिंह गांधी, दिलीप ठाकुर और रणवीर सिंह, इन पंद्रह विधायकों का नाम शामिल है। ये कहा गया है कि इन, इन्होंने मर्यादाओं का पालन नहीं किया, विधानसभा के अंदर असंसदीय कार्यप्रणाली इनकी रही जिससे सदन की गरिमा को ठेस पहुंचा है और इसलिए इन्हें आज के लिए आज की कार्रवाई से निलंबित किया जाता है। तो इस वक्त की बड़ी खबर, हिमाचल प्रदेश में आज जबरदस्त एक्शन का दिन है, एक के बाद एक बड़ी खबरें आ रही हैं। आज शुरुआत में विजय लक्ष्मी ये लग रहा था कि आज जब विधानसभा की कार्रवाई शुरू होगी तो ये तय है कि सुक्खू की कुर्सी जाना तय है और अगर उनकी कुर्सी नहीं गई तो कम से कम ये तो है कि उनकी सरकार गिरना तय है। लेकिन अभी भी बहुत से विधायकों का इधर से उधर चल रहा है। ये जरूर कहा जा रहा है कि चौदह बारह विधायक इस वक्त बीजेपी के संपर्क में हैं, लेकिन वो कौन है?
अब
छह क्लियरली सामने आ चुके हैं, ये बाकी छह और कौन है, इस पर भी सस्पेंस बना हुआ है।
बिल्कुल, देखिए प्रतिभा सिंह हैं, विक्रमादित्य सिंह हैं, और अगर ये जो छह विधायक जिन्होंने क्रॉस वोटिंग की उसमें से अगर आप देखेंगे तो एक बड़ा जो नंबर है वो ऐसे विधायकों का है जिनको वीरभद्र सिंह के करीबी माना जाता है या जिनका पॉलिटिकल एसोसिएशन वीरभद्र सिंह की फैमिली से माना जाता है। ऐसे में कल रात से ही इस तरह के कयास लगाए जा रहे थे कि एक बड़ी संख्या जो है कांग्रेस के विधायकों की वो भारतीय जनता पार्टी जा सकती है और उसके बाद कांग्रेस की सरकार जो है वो यहाँ पर हिमाचल प्रदेश में गिर जाएगी। लेकिन साथ ही साथ एक साइमल्टेनियसली ये जो विधायक हैं ये कांग्रेस के शीर्ष नेतृत्व से भी बातचीत कर रहे थे। कांग्रेस के शीर्ष नेतृत्व से फोन पर इनकी बातचीत हुई जिसमें उन्होंने बताया कि sukhwinder singh sukhu को बदल दीजिए, उसके बाद हम कांग्रेस पार्टी में वापस आ जाएंगे। हमारा नो कॉन्फिडेंस जो है वो चीफ मिनिस्टर की लीडरशिप में है, कांग्रेस पार्टी के अंदर हमारा नो कॉन्फिडेंस नहीं है। फिर उसके बाद कांग्रेस पार्टी ने दो पर्यवेक्षक नियुक्त किए, डीके शिवकुमार, भूपेंद्र सिंह हुड्डा। उनको कहा आप तुरंत शिमला जाइए, मैनेजमेंट करिए, तमाम विधायकों से बातचीत करिए और देखिए वहां पर क्या होना है। अब ये दो पर्यवेक्षक वहां बैठे हैं। ग्यारह बजे के करीब कोई मीटिंग होनी थी विधायकों की जो अभी तक शायद नहीं हो पाई है। एक बार जब वो मीटिंग होगी पर्यवेक्षकों के साथ मीनाक्षी, तो काफी पिक्चर उसमें भी क्लियर होगी कि कौन-कौन कांग्रेस के विधायक उस मीटिंग में पहुंचते हैं जो भूपेंद्र हुड्डा और डीके शिवकुमार ने बुलाई है, क्योंकि उसमें कांग्रेस की रियल स्ट्रेंथ भी निकल करके साफ तौर पर आ, आ, सामने आएगी कि कितने एमएलएज जो हैं वो कांग्रेस के साथ हैं। हालांकि कांग्रेस के इन तमाम विधायकों का दावा है कि आप चीफ मिनिस्टर को अगर बदल देंगे तो हम कांग्रेस की पार्टी के साथ रहेंगे, लेकिन कांग्रेस पार्टी ने कल देर रात से और अब तक मंथन चला है, कोई भी चीफ मिनिस्टर को बदलने को लेकर के क्या कोई कॉन्क्रीट स्टेप लिया, ऐसा कुछ देखने को नहीं मिला, लेकिन बातचीत जरूर हो रही है और कहा जा रहा है कि ये दोनों जो पर्यवेक्षक हैं ये सेंस ले रहे हैं एमएलए से, बातचीत का जो सिलसिला है इनका जारी है। और एक ऐसा अगर कांग्रेस पार्टी नेतृत्व परिवर्तन करती है, क्योंकि वो अब यहाँ पर लग रहा है कि कांग्रेस पार्टी को करना ही पड़ेगा अगर हिमाचल प्रदेश में अपनी सरकार उसको बचानी है, क्योंकि ये छह जो विधायक हैं ये तो खुलकर के सामने आए और क्रॉस वोटिंग की, लेकिन एक विधायकों का बड़ा नंबर है, एक बड़ी संख्या है विधायकों की जो चीफ मिनिस्टर sukhwinder singh sukhu के कामकाज से नाराज हैं, उनकी स्टाइल ऑफ फंक्शनिंग से बेहद नाराज हैं।
आप आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं और कामकाज से नाराजगी है और इस नाराजगी को विजय लक्ष्मी आप भी लगातार ये जानकारी देते रही कि इसे दूर करने की कोशिश भी नहीं हुई।
इस बात से
जो छह नाम जिन विधायकों के जिन्होंने बागी होकर क्रॉस वोटिंग की, राजेंद्र राणा धर्मशाला से विधायक सुधीर शर्मा, लाहौल स्पीति से रवि सिंह ठाकुर, हमीरपुर से इंद्रदत्त लखनपाल और चैतन्य ठाकुर और देवेंद्र भुट्टो, ये छह उन विधायकों के नाम हैं जिन्होंने क्रॉस वोटिंग की। और ये कहा जा रहा है कि ये वीरभद्र सिंह के कैंप के हमेशा से थे। देखिए कोई भी किसी भी कैंप का हो सकता है, लेकिन मुख्यमंत्री का तो मैनेजमेंट ये कहता है कि जो नाराजगी है उसे दूर किया जाए, लेकिन इस नाराजगी को दूर करने की ना कोशिश हुई ना कोई बातचीत हुई। राज्य की राजनीति पर निगाह रखने वाले विजयलक्ष्मी ये ये कह रहे हैं कि जिस तरीके का एटीट्यूड सीएम ने दिखाया उस वजह से ये नाराजगी और बढ़ती चली गई, कोई संवाद स्थापित नहीं हुआ। और ये हाल केवल इन छह बागी विधायकों का नहीं है, बल्कि इनके अलावा भी जो संपर्क में है उनकी भी नाराजगी की बड़ी वजह यही है कि नाराजगी दूर करने के लिए बात तक नहीं हुई है।
बिल्कुल देखिए मीनाक्षी, इनमें से कुछ विधायकों से मेरी बात हुई तो उनका कहना था कि चीफ मिनिस्टर ने जो पिछले आठ महीने का कार्यकाल रहा उसमें ये पूरी कोशिश की कि उनके जो विरोधी हैं उनको पॉलिटिकली इररिलेवेंट कर दिया जाए। कैबिनेट में कुछ लोग चाहते थे कि उनकी सीनियरिटी के हिसाब से इनको इंडक्ट किया जाए, वो नहीं किया गया। उसके अलावा एक एमएलए होता है उसको कामकाज कराने होते हैं जमीनी स्तर पर, ऐसा आरोप है इन विधायकों का जो ये रिबेल एमएलएज हैं कि हमारी बात नहीं सुनी गई, हमें पूरी कोशिश की गई कि हमें साइडलाइन कर दिया जाए। जो भर्तियां अगर की गई या कमीशन या बोर्ड्स में जो नियुक्तियां की गई उसमें चीफ मिनिस्टर ने कोई किसी से कोई राय मशवरा करने की कोशिश नहीं की गई। तमाम अपने लोगों को जो है वहां पर उन्होंने अपॉइंट किया। किसी जो पार्टी के कार्यकर्ता हैं या जो लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे उनको कि कहीं पे अकोमोडेट किया जाएगा, ऐसा कुछ नहीं किया। अपने सिर्फ करीबियों को उन्होंने अकोमोडेट करने की कोशिश की गई, कैबिनेट में भी उनकी अनदेखी की गई। और इसके अलावा इन तमाम एमएलएज का आरोप है कि इनको एलिनिएट करने की कोशिश या पॉलिटिकली इरेलीवेंट करने की कोशिश जो है वो मुख्यमंत्री द्वारा की गई और मजबूरी में आकर के उन्होंने ऐसा काम जो है क्रॉस वोटिंग करने का किया। जब राजेंद्र राणा से कल रात हमने बात की तो उन्होंने कहा जलालत महसूस कर रहे थे वो कांग्रेस पार्टी में और खासतौर से मुख्यमंत्री की स्टाइल ऑफ फंक्शनिंग में उनको ऐसा लग रहा था कि कुछ लोगों को सिर्फ जलील किया जा रहा है कांग्रेस पार्टी में। और इसलिए इस जो छह विधायक हैं उन्होंने ये फैसला लिया कि वो जो है वो क्रॉस वोटिंग करेंगे। और इनका कहना था कि चीफ मिनिस्टर को बदल दीजिए तो हम कांग्रेस पार्टी में वापस आ जाएंगे, हमारी नाराजगी जो है वो चीफ मिनिस्टर से है, उनकी साइड, उनकी स्टाइल ऑफ फंक्शनिंग से है, क्योंकि अगर चीफ मिनिस्टर कंटिन्यू करेंगे तो हमारा पॉलिटिकल करियर जो है खत्म कर देंगे, क्योंकि वो हमें टारगेट कर रहे हैं, क्योंकि हम उनके दूसरे खेमे के आते हैं या हम वीरभद्र सिंह के कैंप के लोग हैं या हम विरोधी कैंप के लोग हैं।
जी।
तो ऐसा आरोप जो है ये तमाम बागी विधायक चीफ मिनिस्टर के ऊपर लगा रहे हैं कि उन्होंने कभी कोशिश नहीं की कि सबको साथ लेकर जाएं और एक तरीके से एलिनिएट करना शुरू कर दिया अपने विरोधियों को।
जी। नहीं देखिए, आप, आप जो बात विजय लक्ष्मी कह रही हैं कि अगर सुक्खू ये सोच रहे थे कि पूरी तरीके से उनके विरोधियों को इररेलेवेंट कर दें, तो अगर ये उनकी रणनीति थी तो ये तो पूरी तरीके से फेल साबित हुई है। इस इररेलेवेंसी के चक्कर में राज्यसभा की एक सीट तो गई ही गई और साथ में उनकी कुर्सी पर भी और सरकार पर भी खतरा मंडरा रहा है। रही बात अब जिस तरीके से मैनेजमेंट के लिए डीके शिव कुमार और हुड्डा को भेजा गया है, वो इस वक्त कहां पर हैं, किन किन नेताओं से उनकी बातचीत हो रही है और हाई कमांड तक अब क्या मैसेजिंग होगी? क्या इमीडिएटली बदला जाएगा चेहरा या फिर कोई और निर्णय लिया जाएगा?
देखिए मीनाक्षी, कांग्रेस पार्टी क्योंकि दबाव इतना है और अभी सिचुएशन ऐसी है, राज्यसभा का एक चुनाव आप बफर वोट होने के बावजूद हारे हैं और आपकी एक सरकार जो है वो बिल्कुल मुहाने पे है कि आपको ये भय सता रहा है कि सरकार अब गिरे कि तब गिरे, और ऐसे में जब एक बड़े गुट की मांग यही है कि मुख्यमंत्री को बदल दिया जाए, तो ऐसे में आ, मुझे लगता है कि कांग्रेस की जो शीर्ष नेतृत्व है वो इस पर विचार जरूर कर रही होगी।
जी।
अब जो सूत्र हमें बता रहे हैं कि हुड्डा, जो भूपेंद्र सिंह हुड्डा और डी के शिवकुमार, ये जो दो पर्यवेक्षक दिल्ली से गए हैं, तमाम विधायकों से संपर्क साधे हुए हैं, लगातार इनकी बातचीत हो रही है और ये एक रिपोर्ट सबमिट करेंगे मल्लिकार्जुन खड़गे जो कांग्रेस के अध्यक्ष हैं उनके पास। उस रिपोर्ट में पूरी जानकारी दी जाएगी और क्या कांग्रेस पार्टी को करना चाहिए, क्या मुफीद होगा पार्टी को, उस रिपोर्ट में इस तमाम चीजों का जो है जिक्र होगा और उसके बाद कोई फैसला दिल्ली से लिया जाएगा उस रिपोर्ट के आधार पर।
जी। तो नजरें इस वक्त सबकी दिल्ली पर ही टिकी हुई हैं कि क्या निर्णय लिया जाता है।
तो अब देखना होगा आ, कि,